नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम CTET जुलाई 2024 के लिए प्रीवियस ईयर पेपर का सोल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, जो कि आपका एग्जाम 21 जनवरी 2024 को हुआ था। उसके साइंस के जो क्वेश्चंस थे उनका सोल्यूशन हम देने वाले हैं दोस्तों, उसका हल हम देने वाले हैं विज्ञान का, और हल कुछ इस टाइप से देने वाले हैं। जो इसका सोल्यूशन है उसका एक्सप्लेनेशन कुछ इस तरह से देने वाले हैं दोस्तों कि अगर इसके एक्सप्लेनेशन से कोई क्वेश्चन अगर बनता है आपके एग्जाम में जो कि जुलाई 2024 में होने वाला है तो आप आसानी से कर पाएँ दोस्तों। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। बहुत ही महत्वपूर्ण है आपकी क्लास, क्योंकि आपको पता है प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके CTET के एग्जाम में काफ़ी बड़ा रोल प्ले करते हैं दोस्तों। तो आपका साइंस का पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों। अब हम हिंदी में एक क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या कह रहा है क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है, निम्नलिखित अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़िए। नीचे एक अनुच्छेद दिया गया है, उसे हमें ध्यानपूर्वक पढ़ना है तथा उस विकल्प का चयन कीजिए जो कि सही प्रकार से दिए गए क्रम में रिक्त स्थान को, स्थानों को भरे। तो इसमें कुछ रिक्त स्थान दिए गए हैं एक्स, वाई और जेड। तो इनको कौन से ऑप्शंस भरेंगे सही सही तरह से वो हमसे पूछा गया है दोस्तों। तो क्वेश्चन हम पढ़ लेते हैं। ध्वनि कंपन द्वारा उत्पन्न होती है, ये बात बिल्कुल ठीक है। ध्वनि जो होती है कंपन जब होता है उसी से उत्पन्न होती है दोस्तों, ठीक है। और फिर तथा भिन्न भिन्न वाद्य यंत्रों के विशिष्ट कंपमान भाग होते हैं, और जो वाद्य यंत्र होते हैं अलग अलग टाइप के, तो उनके जो भाग होते हैं अलग अलग होते हैं कंपन करने वाले, उनसे ध्वनि उत्पन्न होती है। जैसे दोस्तों यहाँ पे दिया गया कि कोई एक एक्स वाद्य यंत्र है, उसमें ध्वनि तानित तारों द्वारा उत्पन्न होती है। जो ध्वनि होती है वो तानित तारों के द्वारा उत्पन्न होती है, ये हमसे कहा गया है। तो आपको खुद सोचना है कि तानित तार किसमें होते हैं, सितार में होते हैं, हारमोनियम में होते हैं, ढोलक में होते हैं, गिटार में होते हैं। क्योंकि एक्स की बात की गई है तो हमें पहला ऑप्शन देखना है जिसमें तानित तार दिए गए हों दोस्तों। तो सितार होगा, ढोलक होगा, एक तारा होगा, एक गिटार होगा। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग तो गिटार होगा, क्योंकि आपने देखा होगा गिटार कुछ इस टाइप से होता है और इसमें कुछ तानित तार होते हैं, उनको खींचने से ध्वनि उत्पन्न होती है। इसके साथ ही बाई देख लेते हैं। बाई में तानित झिल्ली है जो कंपन करती है दोस्तों। तो जैसा कि अभी हम तीसरा ऑप्शन देख रहे हैं, तो तबला, तबला में आप देख, देखा होगा आपने एक तानित झिल्ली होती है, ढोलक जैसे ढोलक होता है उसमें, और ढोलक तबले की तरह होता है, मतलब तबला जो होता है ढोलक की तरह होता है, उसमें क्या होता है एक ताने झिल्ली होती है, तो उस पर जब हम मारते हैं कोई चीज़ तब उससे ध्वनि उत्पन्न होती है दोस्तों। तो ये आप कह सकते हैं कि ये क्या है दोस्तों, तबला हो सकता है। बाई क्या हो सकता है, तबला हो सकता है। तो इसके साथ ही दोस्तों अब हम देख लेते हैं बाई। बाई में ध्वनि उत्पन्न करने वाला कंपमान भाग वायु स्तंभ है, मतलब जो जेड है उसमें ध्वनि उत्पन्न करने वाला कंपमान भाग जो होता है वो वायु स्तंभ या कॉलम होते हैं, मतलब उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, जैसे कि आप शहनाई मान सकते हैं। अब इन चीज़ों को मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ दोस्तों, जिससे कि आप अच्छे से ज़्यादा अच्छे से समझ पाएँ दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं।
जो हमारी हमारा गिटार जो होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया गिटार में क्या होते हैं, तानित तार होते हैं, जो क्या होते हैं दोस्तों, तानित तार होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें जो हमारे तानित तार हैं कुछ इस तरह से हैं, ये जो तानित तार हैं कुछ इस तरह से दिए गए हैं। तो ये जो तानित तार होते हैं दोस्तों, इन्हीं को थोड़ा खींचने से जब हम खींच के छोड़ते हैं तो इनसे क्या होती है, ध्वनि उत्पन्न होती है, कंपन होता है और फिर इससे ध्वनि उत्पन्न होती है दोस्तों। फिर उसके बाद दूसरा ऑप्शन हमने क्या बताया था, तबला। तो तबला में एक झिल्ली टाइप की परत होती है, तानित झिल्ली होती है, स्ट्रेच क्या होती है, झिल्ली होती है, मेम्ब्रेन होती है। इस पर जब हम कोई चीज़ मारते हैं तो इससे ध्वनि उत्पन्न होती है। तो दूसरा क्या हो गया, बाई क्या हो गया भाई, बाई जो हो गया वो हो गया तबला। और तीसरा हमारा हमने क्या बताया था दोस्तों आपको, तीसरा बताया था शहनाई। तो तीसरा क्या हो जाएगा ऑप्शन, शहनाई हो जाएगा दोस्तों। इस तरह से इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों, राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, गिटार, तबला और शहनाई। गिटार, तबला और शहनाई will be the right answer दोस्तों। अब हम आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बासठ देख लेते हैं। अब हम सारे क्वेश्चन हिंदी में ही देखने वाले हैं दोस्तों। सारे क्वेश्चन हम कैसे देखेंगे, हिंदी में ही देखने वाले हैं दोस्तों, सारे के सारे क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से पादप पौधे सूक्ष्म पोषकों के पोषकों के समुच्चय लघु मात्राओं में पादपों द्वारा अपेक्षित पोषक की पहचान कीजिए। इसमें क्या कह रहे हैं, लघु मात्रा मतलब माइक्रो न्यूट्रिएंट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो हमारे पेड़ पौधे जो होते हैं दोस्तों, जो हमारे पेड़ पौधे होते हैं उनको कुछ एलिमेंट, कुछ तत्व चाहिए होते हैं हमारे पोषण के लिए। जैसे हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के लिए हमें, मतलब हमें जब भूख लगती है, हमें अपने बॉडी को बनाए रखने के लिए, एनर्जी के लिए खाना खाना पड़ता है। ऐसे ही जो पौधे होते हैं उनके लिए कुछ पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है। तो जो पोषक तत्व होते हैं वो ज़रूरत के आधार पर दो भागों में विभाजित किए जाते हैं। एक तो होता है माइक्रोन्यूट्रिएंट, एक क्या होता है माइक्रोन्यूट्रिएंट, और एक होते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट। मतलब जो तत्व कम मात्रा में लेने होते हैं पौधे को, जो तत्व कम मात्रा में लेने होते हैं उसे हम माइक्रोन्यूट्रिएंट कहते हैं। और कहीं ना कहीं हमसे यहीं पे माइक्रोन्यूट्रिएंट की बात की गई है, सूक्ष्म तत्व जो लघु मात्रा में पादपों को ज़रूरत होती है जिन तत्वों की, उनकी बात की गई है। इसके साथ ही मैं दोस्तों आपको वो भी बताने वाला हूँ जो अधिक मात्रा में पौधों को तत्व चाहिए होते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे सूक्ष्म मात्रा वाले पूछे गए हैं, वो तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो तो मैं आपको डायरेक्टली अगर बता दूं तो वो हो जाएगा आपका जिंक, लौह, मैग्नीज। लेकिन दोस्तों मैं आपको सारे के सारे दिखा देता हूं, जो माइक्रो और मैक्रो जो हैं, जो अधिक मात्रा में चाहिए होते हैं पौधों को, और वो भी, और जो कम मात्रा में चाहिए होते हैं वो भी दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। जैसा कि आप देख देख रहे हैं यहाँ पे मैंने आपको एक पीडीएफ डाउनलोड करके लिखी है, Essential element for plant growth, जो प्लांट की ग्रोथ होती है, पौधे की वृद्धि के लिए जो आवश्यक एलिमेंट होते हैं, जो आवश्यक तत्व होते हैं, उनके बारे में जैसा कि अभी मैंने बताया, कुछ होते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट जो कि पौधों को ज़्यादा मात्रा में जिन तत्वों की ज़रूरत होती है वो होते हैं, और जिन्हें जिनकी ज़रूरत कम मात्रा में होती है उन्हें कहते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट, जो कि हमारे क्वेश्चन में बात की गई थी दोस्तों। तो मैक्रोन्यूट्रिएंट जो होते हैं, जो ज़्यादा मात्रा में पाई जाती, मतलब ज़रूरत होती है पौधों को, वो होते हैं कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है दोस्तों। और जो कम मात्रा में ज़रूरत होती है आयरन होता है, मैग्नीज होता है जो कि अभी हमसे पूछा गया है, बोरान होता है। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं जो कम मात्रा में चाहिए होते हैं, बोरान भी होता है, मोलिब्डेनम होता है, कॉपर होता है, जिंक होता है। और जो अधिक मात्रा में चाहिए होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटे पोटेशियम, जैसे आपने सुना होगा एनपीके की खाद लगाते हैं खेतों में, एनपीके की खाद लगाते हैं तो वो उसकी ज़्यादा ज़रूरत होती है। जो खेतों में पेड़ पौधे होते हैं उनको ज़्यादा ज़रूरत होती है एनपीके की, तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम जो होती है इनकी ज़्यादा मात्रा में ज़रूरत होती है। लेकिन जो कम मात्रा में ज़रूरत होती है जिंक है, मैग्नीज है, जिंक है, मैग्नीज है, आयरन है, क्लोरीन है, इन सब के बारे में मैंने लिख के रखा है दोस्तों। जो कम मात्रा में ज़रूरत होती है वो जिंक, कॉपर हो जाता है, मैग्नीज हो जाता है, आयरन हो जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। तो इसके अकॉर्डिंग जो राइट आंसर जिसका होगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों, वो हमारा हो जाएगा option number four. Option number four में आप देख सकते हैं जिंक भी दिया है, लौह भी दिया है और मैग्नीज भी दिया है दोस्तों। ये क्या दिया है, मैग्नीज भी दिया है दोस्तों। पोटेशियम, पोटेशियम पहले ऑप्शन में दिया है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था पोटेशियम की ज़रूरत एनपीके, आपको याद होगा अभी मैंने बताया था एनपीके की ज़रूरत जो होती है वो ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, तो पोटेशियम वाला तो ऑप्शन होगा नहीं क्योंकि ये मैक्रोन्यूट्रिएंट में आ जाता है, ये तो होगा नहीं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा दोस्तों। अब हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ क्या कह रहा है। निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए, हमसे कहा गया है। तो अभिकथन और तर्क दिया गया है, इसके अकॉर्डिंग हमें क्वेश्चन का आंसर देना है दोस्तों। तो अभिकथन जो दिया गया है वो क्या है, रात्रि आकाश में तारे पूर्व से पश्चिम की ओर गति करते प्रतीत होते हैं, ऐसा है या नहीं है? तो दोस्तों आपने अगर रात में देखा हो तो रात में ऐसा रियल में होता है, जो हमारे तारे होते हैं, स्टार जो होते हैं, वो पूरब से पश्चिम की ओर गति करते हुए दिखते हैं। लेकिन इसका रीजन क्या होता है दोस्तों, इसका रीजन ये होता है जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी का जो घूर्णन गति है वो दोस्तों उसकी उल्टी होती है। हमारी जो पृथ्वी की घूर्णन गति जो होती है पश्चिम से पूरब होती है, इस वजह से जो तारे होते हैं वो क्या लगता है हमें पूरब से पश्चिम की ओर गति करते हुए प्रतीत होते हैं। और इसका कहीं ना कहीं तर्क यही दिया है, पृथ्वी पश्चिम से पूरब दिशा में घूर्णन करती है, इसलिए ऐसा हमें लगता है। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं ये भी सही है, ये भी अभिकथन सही है और तर्क भी हमारा सही है, तर्क भी हमारा सही है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, पृथ्वी जो होती है पश्चिम से पूरब दिशा में घूर्णन करती है, इसी वजह से जो तारे होते हैं वो रात में हमें पूरब से पश्चिम की ओर गति करते हुए प्रतीत होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। साथ ही दोस्तों मैं आपको एक बार दिखा दूं, जो हमारी पृथ्वी की जो गति होती है वो क्या होती है, पश्चिम से पूरब होती है दोस्तों। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, आपको पता है दोस्तों इधर हमारा क्या होता है, पूरब होता है, इधर हमारा पश्चिम होता है, इधर उत्तर होता है और यहाँ पे नीचे दक्षिण होता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमारी पश्चिम से पूरब की ओर गति हो रही है पृथ्वी की, सूर्य के चारों ओर पूरब से पश्चिम की ओर हमारी गति हो रही है दोस्तों। तो इसमें जो तारे होते हैं वो पूरब से पश्चिम की ओर गति करते हुए दिखते हैं दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर हो गया वो ऑप्शन नंबर एक हो गया दोस्तों। अब हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौंसठ ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कथन लोहे में जंग लगने के संबंध में सही है, ये हमसे पूछा गया है दोस्तों। तो ये लोहो लोहे और ऑक्सीजन के बीच रासायनिक अभिक्रिया को शामिल करता है, बिल्कुल, क्योंकि दोस्तों लोहे में जंग लगने की बात की गई है और लोहे में जो रस्टिंग होती है उसके बारे में बात की गई है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो लोहे में जंग लगती है तो उससे क्या हो जाता है, लोहा भारी भी लग जाता है, उसका जो वजन होता है कहीं ना कहीं बढ़ जाता है, पहले की अपेक्षा और ज़्यादा हो जाता है। तो होता क्या है दोस्तों, जब उसमें लोहे में सीड़न आ जाती है, कहीं पानी के छींटे पड़ जाते हैं, सीड़न आने की वजह से उसमें क्या होता है दोस्तों, ऑक्सीजन से अभिक्रिया करने के करने से क्या होता है दोस्तों, उसमें एक जंग टाइप की आ जाती है और उससे उसका वजन भी बढ़ जाता है दोस्तों। उससे उसका क्या होता है, वजन भी बढ़ जाता है दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों बता दूं, ये एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया भी होती है। इसमें जो रासायनिक अभिक्रिया होती है वो ऊष्माक्षेपी होती है। अब दोस्तों आप सोचते होंगे ऊष्माक्षेपी क्या होती है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो अभिक्रिया होती है ये दो प्रकार की होती है, एक ऊष्माक्षेपी और एक होती है ऊष्माशोषी। एक क्या होती है दोस्तों, ऊष्माशोषी होती है। एक क्या होती है दोस्तों, ऊष्माशोषी होती है। तो ऊष्माशोषी और ऊष्माक्षेपी में क्या अंतर है दोस्तों, मैं बता दूं, जो ऊष्माक्षेपी होती है वो ऐसी अभिक्रिया होती है जिसमें ऊष्मा निकलती है, जिसमें ऊष्मा निकलती, ऊष्मा का क्षय होता है। आप इसमें छा जो दिया है उससे आप याद कर सकते हैं, क्षय होता है, मतलब जिसमें ऊष्मा का क्षय होता है, उसमें निकलती है, बाहर निकल जाती है, वो हमारी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। और कहीं ना कहीं जो लोहे में जंग लगती है तो उसमें उसमें जो अभिक्रिया होती है, जो रासायनिक अभिक्रिया होती है, वो क्या होती है, एक ऊष्माक्षेपी होती है, क्योंकि उससे ऊष्मा जो है निकल जाती है, बाहर निकलती है। और ऊष्मा शोषी क्या होती है दोस्तों, ऊष्मा शोषी वह अभिक्रिया होती है जिसमें ऊष्मा का ऊष्मा को अवशोषित किया जाता है। आप देख सकते हैं शोषी से मतलब शोषित किया जाता है, ऊष्मा को अवशोषित किया जाता है। तो जिस अभिक्रिया में ऊष्मा को शोषित किया जाता है, अवशोषित किया जाता है, वो हमारी ऊष्मा शोषी होती है। और जिसमें ऊष्मा का क्षय, छा से क्षय होता है, निकलती है, वो हमारी ऊष्मा शोषी होती है दोस्तों। तो ये भी सही बात है कि इस अभिक्रिया में, इस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया होती है दोस्तों।
और यह सामान्य ताप पर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। जो रस्टिंग होती है, लोहे में जंग लगने की प्रक्रिया जो होती है, रासायनिक प्रक्रिया जो होती है, वो सामान्य ताप पर हो सकती है। और यह उत्क्रमणीय अभिक्रिया, ये कहना बिल्कुल गलत हो जाएगा दोस्तों। आपने देखा होगा जब लोहे पे जंग लग जाती है तो हम ऐसा थोड़ी ना कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को करा के हम उसे लोहे की जंग को हटा दें, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो दोस्तों रिवर्सिबल प्रोसेस नहीं है ये, जो रासायनिक अभिक्रिया होती है वो रिवर्सिबल नहीं होती है, इरिवर्सिबल होती है, अनुत्क्रमणीय होती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसे उसी फॉर्म में नहीं लाया जा सकता। जो उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है वो वो होती है जिससे, जैसे पानी है, पानी को, पानी का टेम्परेचर कम किया तो वो बर्फ़ बन गया, तो वो बर्फ़ बन गया, लेकिन जैसे ही हमने उसका टेम्परेचर बढ़ाया तो बर्फ़ से पानी बढ़ बन गया। तो ये एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है। ये क्या होती है दोस्तों, रिवर्सिबल रिएक्शन होती है। लेकिन यहाँ पे जो रासायनिक अभिक्रिया होती है वो हो रही है, वो रिवर्सिबल नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पे ये रिवर्सिबल नहीं है, ये इरिवर्सिबल है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो ए बी सी जिसमें है वही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसमें डी है, ये हो नहीं सकता, इसमें केवल दो हैं, इसमें ए और डी है, ये हो नहीं सकता। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा A B C. A B C हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ए बी सी हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर दोस्तों। अब हम बढ़ेंगे आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या गया दिया गया, क्वेश्चन नंबर पैंसठ। ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत इजी भी क्वेश्चन है दोस्तों। ये अच्छा क्वेश्चन है और इजी भी है दोस्तों। अब कैसे इजी है वो भी हम देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमसे क्या कहा गया कि कॉलम ए में दिए गए पदार्थों का कॉलम बी में दिए गए उनके रासायनिक नामों के साथ सुमेल कीजिए भाई। इसमें का, क्या कहा गया है, सुमेल कीजिए दोस्तों। तो बुझा हुआ चूना जो होता है उसका रासायनिक नाम क्या होता है वो दोस्तों आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो बुझा हुआ चूना होता है उसका रासायनिक नाम होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसका क्या होता है दोस्तों, रासायनिक नाम होता है। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहाँ है दोस्तों, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है क्वेश्चन ऑप्शन नंबर फोर में, ऑप्शन नंबर फोर में दिया है दोस्तों। इसके साथ ही मैं दोस्तों आपको बता दूं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का जो रासायनिक फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, केमिकल फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है वो दोस्तों, वो होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। क्या होता है दोस्तों, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस दोस्तों, ये होता है इसका रासायनिक सूत्र। और सादा नमक जो होता है ये तो दोस्तों आपको सबको पता होगा, सादा नमक का जो रासायनिक फार्मूला होता है वो सोडियम क्लोराइड होता है। क्या होता है, सोडियम क्लोराइड, जो कि ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर आपके छः में दिया गया है। तो सोडियम क्लोराइड का जो रासायनिक फार्मूला होता है वो होता है एन ए सी एल। क्या होता है दोस्तों, एन ए सी एल दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, चूना पत्थर, चूना पत्थर का जो रासायनिक फार्मूला होता है वो होता है कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट ये किसमें दिया है, थ्री में दिया है, तो थ्री का थ्री से हो जाएगा, ये हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट का होता है C A C O three. C A C O three क्या होता है दोस्तों, इसका रासायनिक फार्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री दोस्तों।
इसके साथ ही कास्टिक सोडा, जो कॉस्टिक सोडा होता है वो क्या होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है। क्या होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, जो कि ऑप्शन नंबर पाँच में दिया है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, वो होता है एन ए ओ एच। क्या होता है दोस्तों, एन ए ओ एच इसका रासायनिक फॉर्मूला होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड का। इसके साथ ही दोस्तों बिना बुझा चूना, बिना बुझा जो चूना होता है वो क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड होता है। कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि सी ए ओ। क्या होता है दोस्तों, सी ए ओ इसका रासायनिक फॉर्मूला होता है। इसके साथ ही बेकिंग सोडा, तो बेकिंग सोडा के लिए एक ही बचा है, सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट, तो सोडियम बाइकार्बोनेट का जो रासायनिक फार्मूला होता है वो होता है N A H C O three, N A H C O three. तो दोस्तों जब हमने ये मिलान किया है तो ये हमारा कौन से ऑप्शन में सही बैठ रहा है, वो बैठ रहा है ऑप्शन नंबर एक में। कौन से दोस्तों, ऑप्शन नंबर एक में बिल्कुल सही बैठ रहा है। तो ऑप्शन नंबर एक ही क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का दोस्तों। ऑप्शन नंबर एक will be the right answer दोस्तों। अब हम बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा आ जाएगा, छियासठ। क्वेश्चन नंबर छियासठ ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छियासठ। सही कथन कथनों का पहचान कीजिए। इसमें जो सही कथन है उसकी पहचान करनी है हमें दोस्तों। तो क्या कह रहा है, तथ्य एक अवलोकन है जिसे समयोपरि बारंबार सही पाया जाता है। तो दोस्तों ये कहा गया हमसे जो तथ्य होता है, जो क्या होता है, कोई फैक्ट होता है, उसे वो एक ऑब्जर्वेशन होता है। तो ये बात सच है बिल्कुल दोस्तों, जो तथ्य होता है वो एक क्या होता है, जो फैक्ट होता है वो ऑब्जर्व करने के बाद ही निकाला जाता है। किसी भी चीज़ के बारे में कोई फैक्ट जब हम बताते हैं तो वो उस चीज़ को हम ऑब्जर्व करते हैं तभी तो बता पाते हैं कि भाई ये तथ्य सही है। तो ये बात तो बिल्कुल सही हो जाती है। दूसरा हमारा क्या दिया गया है, नियम एक सिद्धांत है जिसे समयों पर ही बारंबार सही पाया जाता है। ये क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है नियम एक सिद्धांत है जिसे समयों पर ही बारंबार सही पाया गया है। ये बात कहनी गलत हो जाती है क्योंकि दोस्तों जो नियम होता है, नियम तो मतलब समय के साथ साथ बदलते रहते हैं, मतलब सही थोड़ी ना पाया जाए हर समय, आ, मतलब हर समय की परिस्थिति के अकॉर्डिंग नियम बनाए जाते हैं और जब समय बदल जाता है, परिस्थिति बदल जाती है, तो उसके साथ ही नियम को भी चेंज कर दिया जाता है। तो ये बात कहनी बिल्कुल गलत हो जाएगी, ये बात कहनी बिल्कुल गलत हो जाएगी। तो बी हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा और ए बिल्कुल सही हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया। तो ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सड़सठ ये रहा आपके सामने दोस्तों। हम सारे क्वेश्चंस को हिंदी में ही देख रहे हैं दोस्तों। तो अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ दोस्तों, ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित लेख को पढ़िए। जब ऋणात्मक रूप से आवेशित छड़ या रॉड को अनावेशित विद्युतदर्शी के निकट लाया जाता है तब क्या होता है, ये हमसे पूछा गया दोस्तों। तो इसमें भी तीन ऑप्शन दिए गए हैं, ए बी सी, और फिर उपरोक्त तीन कथनों के बारे में हमें ये ऑप्शन दिए गए। इनमें से जो सही ऑप्शन होगा वो हमें बताना है। इनमें से कौन सा अवलोकन है और कौन सा अनुमान है, इस बारे में दोस्तों हमें बताना है दोस्तों। तो देख लेते हैं कौन सा होगा? विद्युतदर्शी पत्तियों पत्तियां एक दूसरे से और दूर जाएंगी। विद्युतदर्शी पत्तियां जब हमारा ये हो जाएगा, जब ऋणात्मक रूप से अनावेशित रॉड जो होगी वो अनावेशित विद्युतदर्शी के निकट लाई जाती है तो क्या होता है, विद्युतदर्शी पत्तियां एक दूसरे से और दूर जाएंगी। तो ये हमें कैसे